वास्तु शास्त्र के मुताबिक घर पर पौधे लगाना काफी शुब माना जाता है पौधे लगाने से घर में positive energy रहती है साथ ही साथ घर की आर्थिक इस्तिती भी ठीक होती है तो कुछ ऐसे पौधे हैं जो lucky पौधे होते हैं good luck plants है इन्हें आप fab के शुरू में लगा सकते ह पौधे की cutting भी लग जाएगी और आप nursery से भी खरीद कर ला सकते हैं इनमें सबसे पहला पौधा है जड का पौधा जड की तरह ही क्रैसुला का भी plant होता है जड पर complete video भी channel पर मैंने डाल दिया है आप देख सकते हैं इस पौधे को आप main entrance पर लगा सकते हैं ऐसी मानेता है क लक्षमी को आकरशित करता है ये पौधा इस पौधे के रख रखाव में भी ज़्यादा केर करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है चुकि इस पौधे को धन का प्रतीक माना जाता है इसलिए इसे कभी भी गंदगी वाले अस्थान पर ना लगाएं जिन प्लांट कभी भ आपको अंधेरी वाले जगह पे नहीं लगाना चाहिए हमेशा उजाले में और सुरिक की रोशनी में ही ये पौधा ग्रो करेगा ऐसी माननेता है कि जिस घर में ये पौधा लगा रहता है वहाँ पैसे की कमी नहीं होती इस पौधे को आप छोटे कंटेनर में लगाएं ये पूर्व दिशा में घर के अंदर रखेंगे तो काफी अच्छा रहेगा और ये धन को आकरशित भी करता है इसे आप इंडोर प्लांट की तरह ग्रो कर सकते हैं लेकिन ऐसी जगह पे रखे खिड़की के पास जहां थोड़ी सी छनकर धूपाती हो या फिर क्रॉस वेंटिल रखता है स्वास्त चदभाव पॉजिटिव एनरजी मांसिक शांती के लिए इस दिशा में आप रख सकते हैं यदी इस दिशा में जगे नहीं है तो पुर्व के दिशा में भी आप रख सकते हैं यदी आप कोई क्रेटिव काम करते हैं तो बच्चों के रूम में स्टडी पर भी आप इसे रख सकते हैं इस पौधे को घर के किसी भी कोने में एदियाप लगाएंगे तो ये आपको positive energy ही देगा क्योंकि ये पौधा देखने में भी खुबसूरत है लखी plant है और धन को अकरशित भी करता है अगला पौधा है money plant money plant आपने अपने घर में आसपास लगे हुए देखा होगा दो तिन चीज़ें हैं जो money plant के लिए आपको ध्यान रखना चाहिए money plant की पतियां अदि सूख रही है और सूखी पतियां ही आप गमले में छोड़ देते हैं तो वो एक negative energy को दर्शाती है पतियों को कट करके हटा हटा दीजे money plant के पौधे को हमेशा उच है कि आप उचाई को छूने के बजाए नीचे के तरफ जा रहे हैं इसलिए हमेशा उचाई को दर्शाइए और उचाई में ही money plant को लगाईए money plant को घर में लगाना बहुत ही शुब माना जाता है money plant सुक शान्ती और धन स्मृधी को बनाए रखने में मदद करता है money plant का पू पत्यों का साफ सुत्रा होना बहुत जरूरी है वास्तु शास्त्र के अनुसार money plant को हमेशा दक्षण पुर्व दिशा यानि अगनी कोड में लगाना शुब माना जाता है इस पौधे को शुक्र ग्रह का प्रतीक माना जाता है और इस दिशा में भगवान गडेश का वास हो आप देख सकते हैं कि किस दिशा में लगाना है और किस तरीके से care करनी है इसने एक plant एक air purifying plant है ये घर में negative energy को या यूं कह सकते हैं कि आपके आस पास मौजूद विशैले गैसों को सोखता है और आपके वातावरण में positive energy देता है ये है तुलसी का पौधा बहुत ही common house plant है सब लोग अपने घर में लगाते हैं वैसे भी सुर्य को मजबूत करने के लिए तुलसी जी में जल देना बहुत ही अच्छा होता है आपके भी तुलसी के उपर ये इस तरीके से मंजरिया निकलाई है तो इन्हें जरूर हटा दीजे तुलसी के पौधे को हमेशा उत्तर प पूरू दिशा में तुलसी का पौधा लगाना शुब नहीं माना जाता है दक्छुन यानि साउथ और पूर्वे यानि की इस्ट यानि की साउथ इस्ट में आप इस पौधे को ना लगाएं ऐसी माननेता है कि इस दिशा में लगाने से हमेशा मानसिक तनाव बना रहता है तुलसी के पौधे को साफ सुत्रा और आप यूं कह सकते हैं ऐसे जगह पे रखें जहां पर की गंदगी ना हो तुलसी में कभी भी आप साफ बरतन से पानी डाले जूठे बरतन से कभी भी पानी ना डाले यदि आप खाद डाल रहे हैं तो किसी भी ऐसे खाद का इस्तिमाल करें जो शुद्ध ना हो जैसे बोन मील वेगरा तुलसी जी में कभी भी नहीं डालना चाहिए आप हमेशा होममेड फर्टिलाइजर ही डालेंगे इस पर कम्प्लीट वीडियो मेरे एवर ग्रीन वाले चैनल पर है लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी कि तुलसी को हरा शुमी का पौधा गमले में बहुत असानी से लग जाता है यह पौधा तुलसी के पौधे के जितना ही फायदे मंद है इसके घर में लगाने से घर में सुख, शान्ती और धन की प्राप्ती होती है साथ ही यह नाकरात्मक उर्जा से भी बचाता है यदि किसी की सनी खराब ह यह साड़े साती ढईया है तो शमी के पौधे के नीचे आप शाम के समय सरसो के तेल का दिया जला सकते हैं जिससे की आपको इसमे रहात होगी इस विशे में आप जनकारी भी ले सकते हैं अगला पौधा है ऐलोवेरा का पौधा ऐसी माननेता है कि ऐलोवेरा लक्ष्मी का प्रतीक है, एलोवेरा को अपने घर में जरूर लगाना चाहिए, एलोवेरा बहुत जल्दी बढ़त ले लेता है, नीचे से नई शूट्स निकालता है, एलोवेरा के और भी बहुत सारे फाइदे हैं, इसलिए एलोवेरा आप अपने घर में जरूर लगाएं, धन्यवाद। झाल झाल